जनवरी 2018 के पहले दिन सीबीआई की टीम जब जाँच शुरू करने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के परिसर में दाखिल हुई थी तो प्रतियोगी छात्रों को ये लगा था कि परीक्षाओं में हुई गड़बड़ियों के खुलासे का वक्त आ गया है। भर्ती में भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन करने और जेल जाने वाले छात्रों को सीबीआई से बहुत सारी उम्मीदें थीं। जाँच को तीन साल पूरे होने को आए हैं, लेकिन जाँच एजेंसी ने अब तक केवल एक मुकदमा दर्ज किया है और वह मुकदमा भी आयोग के अज्ञात अफसरों के और बाहरी अज्ञात लोगों के खिलाफ है। तीन साल बाद भी कोई भी कार्रवाई न होने से प्रतियोगी छात्र हताश हैं और अब सवाल उठा रहे हैं कि सीबीआई ने अपनी जाँच को धीमा क्यों कर दिया है, जबकि हजारों छात्र अपने करियर को दांव पर लगाकर सीबीआई के समक्ष शिकायत दर्ज कराने पहुँचे थे। सीबीआई की टीम आयोग की उन परीक्षाओं की जाँच कर रही है जिनका परिणाम अप्रैल 2012 से मार्च 2017 के बीच जारी किया गया था। इसके साथ ही अपर निजी सचिव परीक्षा 2010 की जाँच के लिए सीबीआई ने प्रदेश सरकार से विशेष अनुमति भी ली थी। इसी तरह सीबीआई कुल पाँच सौ अट्ठानवे परीक्षाओं की जाँच कर रही है और जिनके तहत लगभग चालीस हजार अभ्यर्थियों का चयन किया गया। तीन साल की जाँच के दौरान सीबीआई ने सिर्फ पीसीएस 2015 में गड़बड़ी को लेकर मुकदमा दर्ज किया, जिसमें आयोग के अज्ञात अफसरों और बाहरी अज्ञात लोगों को संदिग्ध माना गया है। इसके अलावा सीबीआई को कई अन्य परीक्षाओं में भी गड़बड़ी मिली है। हालत यह है कि परीक्षाओं में गड़बड़ी को लेकर सीबीआई के पास अब तक कुल मिला के ग्यारह हजार से अधिक शिकायतें आ चुकी हैं। सूत्रों के मुताबिक सीबीआई के गोविंदपुर स्थित कैंप कार्यालय में अब तक एक हजार संदिग्ध चयनित अभ्यर्थियों, आयोग के पूर्व और वर्तमान अफसरों, कर्मचारियों से पूछताछ की जा चुकी है। इसके बाद भी कोई कार्रवाई न होने से प्रतियोगी छात्र जो हैं वो निराश हैं, थोड़े से हताश हैं। आगे बढ़ते हैं, चयन बोर्ड अध्यक्ष से मिलने के लिए अब सप्ताह भर पहले लेना होगा समय। तो खबर ये निकल के आ रही है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर धरना प्रदर्शन करने वालों पर अंकुश लगाने की तैयारी शुरू हो गई है। अब टीजीटी प्रवक्ता के अभ्यर्थियों और नेताओं को अध्यक्ष से मिलने के लिए एक सप्ताह पहले सचिव को सूचना देकर समय लेना होगा। चयन बोर्ड की सचिव कीर्ति गौतम की ओर से जारी आदेश में कहा गया कि आए दिन कार्यालय पर होने वाले जो धरना प्रदर्शन होते हैं उसमें अभ्यर्थी अध्यक्ष से मिलकर ज्ञापन देने की मांग करते हैं, जो कार्यालय की प्रक्रिया की दृष्टि से उचित नहीं है। सचिव की ओर से जारी सूचना में कहा गया है कि अभ्यर्थी पहले सचिव उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को ज्ञापन देंगे। अभ्यर्थी अध्यक्ष को ज्ञापन देने की सूचना सात दिन पूर्व ईमेल, डाक या स्वयं आकर सचिव चयन बोर्ड कार्यालय को देंगे। सोशल मीडिया के माध्यम से दी गई सूचना स्वीकार नहीं होगी। सचिव का कहना है कि समस्या का निदान न हो पाए तो कार्रवाई में विलंब का उल्लेख करते हुए अध्यक्ष से मिलने का अनुरोध किया जा सकता है।
और दोस्तों आरआरबी सीबीटी वन के सेकेंड फ़ेज़ के लिए डेट घोषित हो गई है। ये जो परीक्षा होनी है फ्रेंड्स, ये परीक्षा कब से कब तक होगी? तो 16 जनवरी से सेकेंड फ़ेज़ की परीक्षा शुरू हो रही है और ये 30 जनवरी तक चलेगी। यहाँ पर सूचना ये मिल रही है कि इस बार सेकेंड फ़ेज़ में कुल 27 लाख अभ्यर्थी जो हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे। तो इसकी सूचना आपको 6 जनवरी को मिल जाएगी। 6 जनवरी को अलग अलग जो आर आर बीज हैं उनकी वेबसाइट पर सूचना मिल जाएगी कि किन किन अभ्यर्थियों को सेकेंड फ़ेज़ की परीक्षा में शामिल होना है। एडमिट कार्ड हमेशा की तरह आपको तभी मिलेंगे जब परीक्षा शुरू होने की रहेगी, यानी कि आपका जो एग्ज़ाम डेट रहेगा उसके चार दिन पहले आपको जो है मिल जाएगा आपका जो एडमिट कार्ड होता है ऑफिशियल वेबसाइट से। इसके बारे में ऑफिशियल जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आप हमारे Telegram channel at the rate study with Gyan Prakash पर आकर देख सकते हैं। और दोस्तों, विवादित प्रश्नों पर निर्णय लेने की मांग को लेकर भी प्रदर्शन चल रहा है। बात हो रही है यहाँ पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इसमें कुल मिला के देखा जाए तो तीन से चार प्रश्नों पर निर्णय नहीं होने से जो परेशान शिक्षक हैं वो मांग कर रहे हैं कि ये जो निर्णय है इस पर निर्णय लेने के बाद, यानी कि जो विवादित प्रश्न है इस पर उचित निर्णय लिया जाए, इसके बाद थर्ड काउंसलिंग करवाई जाए। और आरोप था कि हजारों की संख्या में अभ्यर्थी परीक्षा नियामक प्राधिकारी की गलती की सजा भुगत रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि उत्तर कुंजी में विवादित प्रश्नों पर निर्णय नहीं होने से वह लगातार कोर्ट, बेसिक शिक्षा परिषद और सरकार का चक्कर लगा रहे हैं। तो प्रदर्शन के दौरान अभ्यर्थियों का कहना है कि बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से दो बार भर्ती प्रक्रिया पूरी किए जाने के बाद भी आठ से दस हज़ार सीटें खाली हैं। तो इन आठ से दस हज़ार सीटों पर थर्ड काउंसलिंग की मांग की जा रही है, लेकिन उसके पहले मांग ये भी है कि जो विवादित प्रश्न है और उसका जो मैटर है उसको सुलझा लिया जाए, उसके बाद थर्ड काउंसलिंग करवाई जाए। और फ्रेंड्स, यहाँ पर अट्ठावन हज़ार शिक्षकों का आवंटन एक बड़ी चुनौती है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि बेसिक शिक्षा परिषद के शिक्षकों की अंतर जिला तबादला सूची जारी हो गई है, लेकिन वे कार्यमुक्त होकर स्थानांतरित जिले में कब ज्वाइन करेंगे, यह सवाल अब भी अनुत्तरित है। जिलों में छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे नवनियुक्त शिक्षक बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालयों में हाजिरी दे रहे हैं। उन्हें स्कूल का आवंटन कब होगा, यह भी परिषद ने स्पष्ट नहीं किया है। पहले किसे स्कूल दिया जाएगा, अब इसकी भी होड़ मची है, क्योंकि सभी शिक्षक मनचाहा स्कूल पाने को लालायित हैं। परिषदीय स्कूलों की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण में जिन छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे शिक्षकों को जिला आवंटित हुआ, उनकी काउंसलिंग कराकर पाँच दिसंबर को नियुक्ति पत्र दिया गया और परिषद ने इन शिक्षकों को स्कूल आवंटित करने की जगह सभी को बीएसए कार्यालय में उपस्थिति दर्ज कराने के निर्देश दिए। कुछ को छोड़कर लगभग हर जिले में चयनितों की तादाद अधिक है और वे सभी सुगम स्कूल पाना चाहते हैं। तो ऐसे में परिषद के अफसरों ने इकतीस दिसंबर की रात इक्कीस हज़ार छः सौ पंचानवे शिक्षकों का अंतर जिला तबादला करके नवचयनित शिक्षकों की नियुक्ति और मुश्किल कर दी है। परिषद के लिए अब चुनौती बढ़ गई है, क्योंकि स्थानांतरित शिक्षक भी संबंधित जिलों में मनचाहा स्कूल पाने की जुगत करेंगे। दोनों तरह के शिक्षक इसे लेकर भी परेशान हैं कि पहले स्कूल आवंटन किसका होगा और जिसका होगा बस उसको तो फ़ायदा रहेगा क्योंकि उनको उम्मीद ये है कि मनचाहा जिला मिल सकेगा। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की सारी अपडेट्स। चलते चलते आपको बता दें यूपीटीईटी के बारे में। तो सोशल मीडिया पर एक खबर ये भी वायरल हो रही है कि यूपीटीईटी की परीक्षा सात मार्च को होगी, लेकिन फ्रेंड्स ये मात्र एक प्रस्ताव है कि सात मार्च को परीक्षा कराई जाए या नहीं, क्योंकि परीक्षा की जो डेट होगी वो इस बात पर भी निर्भर करेगी। जैसा कि आप जानते हैं कि मार्च के महीने में उत्तर प्रदेश में पंचायती चुनाव भी होने हैं, तो पंचायती चुनावों की जो डेट्स है वो जब क्लियर हो जाएगी उसके बाद ही ये जो यूपीटीईटी की परीक्षा डेट है वो क्लियर हो पाएगी। इसलिए आप लोग तैयारी तो करते रहें और इसके लिए जो आवेदन है वो पंद्रह जनवरी से शुरू होने की संभावना है। देखते हैं आगे क्या होता है, जो भी पक्की अपडेट रहेगी वो हम आपको समय समय पर देते रहेंगे। Thank you so much for watching the video. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।